उत्तरवैदी काल को आप जानते हो प्रमुक्ता किसकी आगी थी यग की उत्तरवैदी काल में सब से प्रमुक हो गए थे यग प्रमुक्ता आप याद रखना है ना भी प्रमुक हो गए थे यग मतलब हर एक बड़े अनुस्थान पर या फिर एक बड़े प्रोग्राम पर क्य यग, आगे चलके इस यग को अगनी मित्र ने भी करवाया था, ठीक है भी अस्व मेध यग, वहीं आगे चले दूसरा आपका, इस इस यग में क्या होता था, तो इसमें मैं आपको बताया, कि राज्य की सीमा विस्तार के लिए, राज्य की सीमा विस्तार के लिए, क्या करते थे भी, एक अस्व को छोड़ दिया, और जितने एरिया को कवर करेगा, वो एरिया या तो डारेक्ट हमारा, या फिल लड़ो, लड़ाई करो, और घोले को ही क्यों रखते थे इसमें, अस्व में दियग्य क्यों होता था, ये गोड़े का नेचर होता है, गास काने के लिए उसको घास खानी है, और घास खाने के लिए वो बर्फ के पहड़ों पस जाएगा नहीं, वो जाएगा कहां पर है, उपजाओ भूमी में, और उत्तरवेधी काल में सबसे जरूर क्या थी, उपजाओ भूमी, ठीक है, तो राजसु, राजसु है, यग इसमें क्या होता था, इसमें जब राजय का गोजित किया रहा है, आज से वो महारा राजा होगा, तो कोन सा यूग होता था, राजसु है ठीक है, आगहे चले, एक यग होता था आपका, एक होता था वाजपे यग कौन सा भई वाजपे यग इसी यग में क्या होता था भई वाजपे यग इसी यग में राजा जो वहां का सासक होता था सासक सासक के दुवारा क्या करायता था बई अपना सक्ति प्रदर्शन जब अपनी पावर दिखानी होती थी न तो राजा इस यग को कराता था बहुत बड़े लेवल पर अपनी सारी सेना को बुलाना हाथी गोड़े जो भी है सब को उस यग में बुलाना और पड़ोसी राज्य को और अपनी अपनी पावर दिखाते हैं फर एजांपल अमारे प्रदान मंत्री मोदी जी जैसे इस बार 24 के एलेक्शन हुए उन्होंने भी MP के एलेक्शन लडा और जब वो परचा बनने गए तो उनके साथ 810 मंत्री मंत्री पदगे व्यक्ती 810 राज्यों के मुख्य मंत्री सब साथ म अब देखो हमारे पास कितनी पावर है यह दिखाते हैं सबी दिखाते हैं तो यह होता था क्या सक्ति प्रदर्थन आप याद रहों कि एक होगा आपका अस्वमेद एक होगा राजसुयग एक होगा वाजपे नेक्स अगर में बात करो आपसे एक होता था अगनी स्टोम लिए एक वारिष निए पहले एक का नाम क्या था अस्वमेद याग यूस क्ति यूज आं गोटा और किसके लिए राज्जे विस्तार के लिए यह का थे एक तरीके से आपका सीमा बढ़ाने के लिए या फिर अपने राज्जय में उपजाव भूम नाने के लिए सिंपल द सब्सक्राइब तो कोन सा बई सोत्रामणी येक में क्या होता था कि इस यग में पसु या फिर सूरा सूरा मतलब जानते हो ना क्या सराब पसु या फिर सूरा की क्या गरनी बली देव ओधी ती इस मैं क्या देख तरीके से पसू और सूरा की वड़्याद नहीं अहूती विल्कुल वड़्याद नहीं मेने आहूती पसू और सूरा की आहूती इस यग में होती थी ठीज कै ना नेक्स्ट बात करूं आपसे एक यग औरता च्छटा यग आपका जिसका नाम था पुरुसमेद यग और पुरुस मेध याग, है ना, और पुरुस मेध याग मों क्या होता था, किसी भी एक विद्वान, जो मतलब एक तरह केसे कोई विद्वान व्यक्ति है ना, उसकी क्या करना, बली देना, अब यहाँ क्रकरी हो जाएगी बले आवाली, थीक है? तो क्या किसी विद्वान की बली देना अब किस बात का था विद्वान वनेगा विचारा कि उससा पता ज्यादा विद्वान हो गया ना तो बकरी मैंने इमारी है फिर मैं चलूंगा फासी अंदेर रगी नगरी चोपड राजा ठीक है भी तो याद रखना यह जो आप पूर् कि अपनी पावर को और बढ़ाने के लिए तो राजनेतिक वर्चस्व को बढ़ाने के लिए होता था कौन सा यग आपका पुर्शमेद यग एक वाड़ देखें कौन-कौन सा यग है आउजरा ध्यान दो देखो भई दिवाइस करो पहले सही से पहला एक कौन सा है भई अस कि लिए पाप मुक्ति के लिए सोत्रामणी में क्या होता था पसु और सुरा की आहूति है ना और एक आपका पुर्शमेद यग क्या होता था इसमें विद्वान की बली और किसलिए राजनेतिक वर्चस्व के लिए याद रहेगा आगे का मैं थोड़ा साब कर देता हूं यह तो आपकी क्लास थी ओफ रिकोर्ड कर दें इसको फिलाल बंद कर दें क्योंकि इन लोगों को